लोकसभा चुनाव से ठीक पहले आज congress को बहुत बड़ा झटका लगा है। jharkhand congress की इकलौती सांसद गीता कोड़ा ने लोकसभा चुनाव से ठीक एक महीने पहले आज congress छोड़कर भाजपा का दामन थाम लिया है। दिलचस्प बात यह है कि आज सुबह ही jharkhand congress प्रभारी गुलाम अहमद मीर और congress प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर दिल्ली में congress के महासचिव केसी वेणुगोपाल से मिलकर लोकसभा चुनाव की तैयारियों पर विशेष चर्चा में जुटे थे। और इधर रांची के BJP दफ्तर में गीता कोड़ा गले में भाजपा का भगवा पट्टा पहनकर बतौर भाजपा नेत्री पत्रकारों के सवालों का सामना कर रही थी। नमस्कार, हमारा नाम है आकाश और आप देखना शुरू कर चुके हैं the fourth pillar dot news. असल में आज jharkhand congress के साथ जो कुछ घटित हुआ है उसकी तैयारी तो बहुत पहले से पूरी हो चुकी थी, बस उसे अमली जामा पहनाने के लिए आज की तारीख मुकर्रर की गई। द फोर्थ पिलर ने आपको पहले ही बताया था कि singhbhum और राजमहल लोकसभा सीट पर जहां 2019 के आम चुनाव में भाजपा चुनाव जीतने से चूक गई थी, वहां 2024 के लिए मास्टर प्लान बहुत पहले से तैयार कर लिया गया था। इस बाबत भाजपा ने इन दोनों ही हारी हुई सीटों के अलावा jharkhand के बाकी बचे 12 लोकसभा सीटों पर भी लगभग 7 से भी ज्यादा इंटरनल सर्वे अलग-अलग एजेंसियों से कराए हैं। jharkhand के हर लोकसभा सीटों का इंटरनल सर्वे रिपोर्ट अमित शाह तक पहुंचाया गया था, पर jharkhand के दो महत्वपूर्ण लोकसभा सीट singhbhum और राजमहल पर अमित शाह की पैनी नजर बनी हुई थी। जानकारी के मुताबिक अमित शाह के आदेश पर jharkhand भाजपा की दो सदस्यीय दुर्जय मंडली बनाई गई, जिसमें प्रदेश भाजपा संगठन के दो कद्दावर नेताओं को singhbhum सीट पर कई दिनों तक प्रवास कर यह रिपोर्ट बनाने को जिम्मा सौंपा गया कि अगर congress की इकलौती सांसद गीता कोड़ा को भाजपा में शामिल करा लिया जाए तो आगामी लोकसभा चुनाव में इसका फायदा किस हद तक BJP को होगा। इतना ही नहीं, singhbhum लोकसभा सीट के लिए पर्यवेक्षक बनाए गए संगठन के अहम दो नेताओं को यह भी पता लगाने का सीधा दिल्ली से निर्देश था कि गीता कोड़ा के भाजपा में शामिल होने से आगामी विधानसभा चुनाव में भाजपा को कोल्हान की आदिवासी बहुल सीटों पर कितना फायदा मिलेगा। साथ में jharkhand भाजपा के इन दो पर्यवेक्षकों को यह भी जानकारी जुटानी थी कि अगर किन्हीं परिस्थितियों की वजह से गीता कोड़ा congress का साथ नहीं छोड़ती हैं तो BJP किन तीन अलग-अलग संभावित उम्मीदवारों में से किसी एक को अपना कैंडिडेट घोषित कर सकता है। लगभग ढाई से तीन महीने पहले भाजपा संगठन के इन दोनों नेताओं ने जो रिपोर्ट दिल्ली में अमित शाह को सौंपी, उसमें साफ-साफ इस बात का जिक्र था कि गीता कोड़ा को भाजपा ज्वाइन कराने से न सिर्फ singhbhum सीट भाजपा के खाते में आएगी, बल्कि विधानसभा चुनाव में भी कोल्हान की आदिवासी बहुल सीटों के चुनावी नतीजों पर भी इसका साफ असर पड़ेगा।
इस सर्वे रिपोर्ट में यहां तक बताया गया था कि अगर गीता कोड़ा भाजपा ज्वाइन नहीं करती हैं तो singhbhum सीट पर भाजपा के तीन अन्य संभावित उम्मीदवार कौन-कौन होंगे, जिन्हें पार्टी कांग्रेसी सांसद गीता कोड़ा के खिलाफ चुनावी मैदान में उतार सकती है। singhbhum के लिए भाजपा से तीन वैकल्पिक नाम थे, बड़कुंवर गगराई, जेबी तुबीद और तीसरा मालती गिलुआ का, जिनका नाम गीता कोड़ा के विकल्प में पर्यवेक्षकों ने अमित शाह को सुझाया था। इस सर्वे की रिपोर्ट के बाद दिल्ली से प्रदेश संगठन के आला नेताओं को स्पष्ट निर्देश था कि पहले गीता कोड़ा को भाजपा ज्वाइन कराने की कवायद शुरू की जाए। हरी झंडी मिलते ही गीता कोड़ा से कई राउंड की बातचीत शुरू हुई और नतीजा आप सब जानते हैं। इस बातचीत में गीता कोड़ा के पति पूर्व मुख्यमंत्री madhu koda को भी शामिल कराने की बात सामने आ रही थी, पर BJP का स्टैंड बहुत साफ था, बहुत क्लियर था कि यह डील सिर्फ गीता कोड़ा के लिए है। जाहिर है कि madhu koda के भाजपा में शामिल होने से इसका असर झारखंड भाजपा के ब्रांड पर भी पड़ता। सनद रहे कि कई संगीन भ्रष्टाचार के आरोपों का सामना कर रहे madhu koda अभी भ्रष्टाचार के आरोपों से बरी नहीं हुए हैं। ऐसे में भाजपा लोकसभा व विधानसभा चुनाव के ठीक पहले किसी बिन बुलाए विवाद को खड़ा करना नहीं चाहती। अंततः बात गीता कोड़ा के भाजपा में शामिल होने की तय हुई और आज का ये दिन है जब jharkhand congress की इकलौती सांसद गीता कोड़ा लोकसभा चुनाव से ठीक एक महीने पहले ऐन मौके पर भाजपा का दामन थामकर congress को औंधे मुंह पटखनी दे दी है। इतना कुछ जान गए हो तो यह भी जानिए कि गीता कोड़ा congress छोड़ने और भाजपा ज्वाइन करने की क्या-क्या वजहें पत्रकारों को गिनाई हैं। गीता कोड़ा ने स्पष्ट कहा कि congress को छोड़कर भाजपा की सदस्यता उन्होंने ली है, इसके पीछे का कारण सभी जानते हैं। congress ने जिस तरह देश को गर्त में डाला है, congress तुष्टिकरण की राजनीति करती आई है। congress सभी को साथ लेकर चलने की बात करती है, लेकिन अपना परिवार साथ लेकर चल रही है। राजनीति का उद्देश्य जनता की सेवा करना है, ये गीता कोड़ा ने कहा है। जनता के बीच रहना है, जहां जनता के हित को दरकिनार किया जा रहा है, वैसी पार्टी में बने रहने का अब कोई औचित्य नहीं है। अब मैं भाजपा के साथ जनता की सेवा करूंगी। मोदी के सपनों के भारत में जो भी मेरी भूमिका होगी उसे निभाऊंगी। गीता कोड़ा को भाजपा में शामिल कराने वाले सबसे माहिर खिलाड़ी और भाजपा प्रदेश अध्यक्ष babulal marandi ने मौके पर कहा कि गीता कोड़ा पहचान की मोहताज नहीं है। गीता कोड़ा दो बार विधायक रही हैं, सांसद बनी और काम कर रही हैं। वह congress की कार्यकारी अध्यक्ष भी रही हैं। नरेंद्र मोदी के काम से प्रभावित होकर ही वह भाजपा में शामिल हुई हैं। गीता कोड़ा के योगदान से कोल्हान ही नहीं, पूरे झारखंड में भाजपा एक नई ताकत और नई ऊर्जा के साथ काम करेगी। अब झारखंड की चौदहों लोकसभा सीटें भाजपा के खाते में आएंगी। हम नरेंद्र मोदी के खाते में झारखंड की सभी सीटें देंगे। babulal marandi के इस बयान से कि अब झारखंड की चौदह लोकसभा सीटें भाजपा के खाते में आएंगी, इस बयान से यह तो साफ हो गया कि गीता कोड़ा अगर congress में बनी रहती तो भाजपा के लिए singhbhum सीट, कम से कम singhbhum सीट तो भेद पाना बहुत मुश्किल था। इस बात में कोई संदेह नहीं, कोई संशय नहीं कि गीता कोड़ा भाजपा के लिए वो तुरुप का पत्ता सिद्ध होंगी जिसमें jharkhand में भाजपा के विजयी रथ को रोक पाना अब विपक्षी गठबंधन के लिए उतना आसान नहीं होगा। बहरहाल अब एक नजर गीता कोड़ा के प्रोफाइल पर भी डालते हैं। कौन है गीता कोड़ा यह भी जानिए। गीता कोड़ा का जन्म 26 सितंबर उन्नीस सौ तिरासी को मेधातु बुरु जिले में हुआ था। इंटरमीडिएट तक शिक्षा हासिल करने वाली गीता कोड़ा की शादी jharkhand के पूर्व सीएम madhu koda से हुई है। साल 2009 में ही गीता कोड़ा पहली बार जगन्नाथपुर विधानसभा सीट से चुनाव लड़ी और चुनाव में भारी मतों के अंतर से जीत भी हासिल की। ज्ञातव्य हो कि तब 2009 में गीता कोड़ा जय भारत समानता पार्टी के बैनर तले जगन्नाथपुर विधानसभा सीट से चुनाव में उतरी थी। साल 2009 में जगन्नाथपुर सीट से लगभग 25,000 वोटों के अंतर से जीत हासिल करने वाली वह jharkhand की सबसे कम उम्र की विधायक होने का रिकॉर्ड अपने नाम करने वाली गीता कोड़ा ने 2014 में singhbhum लोकसभा सीट से चुनाव लड़ा, पर 14 के उसी मोदी लहर में गीता कोड़ा singhbhum सीट पर BJP के प्रत्याशी लक्ष्मण गिलवा से चुनाव हार गईं। साल 2018 में वे congress में शामिल हो गईं। 2019 में वे पहली बार congress के टिकट पर singhbhum लोकसभा सीट से जीतकर संसद पहुंची और इसके बाद आज का यह दिन है जब jharkhand congress की इकलौती सांसद गीता कोड़ा ने भाजपा का दामन थाम लिया है। अब थोड़ा congress की हालिया स्थिति पर भी एक नजर डालते हैं। jharkhand congress हर रोज नई नई मुसीबतों का सामना कर रही है। कभी congress के ही 12 विधायक मंत्री बनने के लिए अचानक रांची से दिल्ली कूच कर जाते हैं, तो कोई कांग्रेसी विधायक अपने ही कोटे के मंत्रियों के खिलाफ सार्वजनिक बयान देते हुए यह कहता है कि अब jharkhand में भी खेला होगा। ऐसे में जब विपक्षी गठबंधन jharkhand में चारों खाने चित पड़ा है, जब गठबंधन के बड़े व निर्णायक चेहरे पूर्व मुख्यमंत्री HemantSoren होटवार में सलाखों के पीछे हैं, जब जेएमएम से भी हर रोज सीता सोरेन और बैजनाथ राम जैसे जाने माने चेहरे बगावती स्वर अपना रहे हैं, ऐसे में जरूरी सवाल यह है कि आए दिन कमजोर होती जा रही इंडिया अलायंस को क्या राहुल गांधी सिर्फ न्याय यात्रा के जरिए मजबूती दे पाएंगे? राहुल गांधी भले ही देश जोड़ने की बात कर रहे हों, जो अच्छी बात है, पर शायद वे इस बात से कुछ हद तक अनजान हैं कि उनकी ही पार्टी आए दिन हर रोज टूटती जा रही है। एक टूट में, इस टूट में भले ही BJP की सूट बूट वाली सरकार हो, पर congress के पास हर रोज पॉलिटिकल क्राइसिस की आ रही बाढ़ का उन्होंने किसके आसरे विकल्प छोड़ रखा है। भारत के second largest tribal state jharkhand में jharkhand congress प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के सहारे, या फिर कश्मीर से आए congress प्रभारी गुलाम अहमद मीर के सहारे? आज की इस पूरी बातचीत में हमने गीता कोड़ा के आने का पूरा प्रारूप बताया है कि आखिर गीता कोड़ा को भाजपा ज्वाइन कराने के पहले दिल्ली से लेकर रांची में क्या खलबली मची हुई थी, क्या समीकरण गढ़े हुए थे। भाजपा की jharkhand इकाई के दो बड़े नेताओं को, पर्यवेक्षकों को बनाकर singhbhum भेजा गया था। बस इस बाबत की गीता कोड़ा किसी भी तरह से congress से पल्ला झाड़कर भाजपा में शामिल हों। हमने फिलहाल इस वक्त इस वीडियो में जितनी भी सियासी समीकरणें थीं कि आखिर किन वजहों से गीता कोड़ा भाजपा में शामिल हुई, कैसी परिस्थितियां उनके सामने थीं और किस तरीके से दिल्ली से लेकर रांची तक एक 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 दुर्जय मंडली लगी हुई थी कि गीता कोड़ा congress को छोड़कर भाजपा में शामिल हों और अंततः आज वे भाजपा में शामिल हुई। अगर आपको लगता है कि इस गीता कोड़ा के भाजपा में शामिल होने से इसका असर लोकसभा चुनाव के नतीजों पर पड़ेगा, jharkhand में इसका असर पड़ेगा, कोल्हान के क्षेत्र में इसका असर पड़ेगा, विधानसभा चुनाव के नतीजों पर इसका असर पड़ेगा, तो असर क्या पड़ेगा यह बात हम तमाम दर्शकों से भी जानना चाहेंगे। आप देख रहे थे द फोर्थ पिलर, मैं हूं आपके साथ आकाश और कैमरे के पीछे हैं अतुल। शुक्रिया।